ओम गण गणपतय नमहा श्री गुरुदे वदत्त नमस्कर मित्रों प्रोफिट 666 चानल में आपका स्वागत है कैसे हो आप आशा करती हूँ कि आप जरूर कुशल मंगल होंगे आज इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे तंतर के बारे में बताने चारही हूँ जिससे इस वीडियो में बताए हुवे अंक याने की नमबर को एक विशिष्ट तरह से लिखकर अपने पास रखने से सोया हुआ भाग्य चमक उठता है याने की बन किस्मत का ताला खुल जाता है या बैड लग गुड लग में बदल जाता है यह एक बहुत ही सरल और आसाम तंत्र है इसलिए लाख कोशिश करने के बाद भी जिन लोगों को मंचा ही सफलता नहीं मिल रही है या जिन लोगों के काम बनते बनते बिगड रहे है ऐसे लोग सिर्फ पान से दस मिनिट में इस उपाई को करके इसके चमतकारी लाख पास सकते है अगर आपको यह वीडियो पसंद आ जाएगा तो कुरुपया सस्क्राइब करना मत भूलिए और तुरंट नोटिविकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें इस उपाई को किसी भी दिन सवेरे स्नान करने के बाद स्वच्छ वस्त्रधारण करके किया जा सकता है और साधक को एक सफेत रंग के कागच के टुकडे पर लाल रंग के स्याही के पैन से आगे बताए हुवे अंक को इस वीडियो में बताए हुवे तरीके से लिख कर उसे अपने पूजा घर के सामने रख कर या अगर घर में पूजा घर ना हो तो घर में किसी भी स्वच्छ स्थान पर रख कर उसके सामने धूप और दिया प्रजवलित करना है और अपने इष्ट देवता को सच्च मन से प्रार्थना करनी है कि हे प्रभू मेरे सोये हुवे भाग्य को जगाने में मुझे आशिरवाद दे इसके बाद उस कागच के टुकड़े को अच्छी तरह से फोल्ड करके एक दातू या कपड़े के तावीज में भर कर अपने दाहीने हाथ के बाहां या अपने गले में धारन करना है जिन लोगों को अपने शरीर पर तावीज रखने में परेशानी होती है या किसी ना किसी कारण की वजह से वह तावीज को धारन नहीं कर सकते है ऐसे लोग उस कागच के टुकड़े को अपने जेब में या बटूए में रख सकते है अगर आपकी इच्छा हो तो आप उस कागच के टुकड़े को लैमिनेट भी कर सकते हो इसके पूर्व के वीडियो में मैंने भाग्य चमकाने के बहुत सारे मंत्र, यंत्र और उपायों के बारे में जानकारी दी है लेकिन इस वीडियो में बताया हुआ तंत्र बहुत ही अनोखा होने के कारण मैं आपको इसके बारे में बता रही हूँ इसका पूरे आत्म विश्वास के साथ प्रयोग करें आपको शट प्रतिशत लाब होगा यहाँ देखिए मैंने सफेद रंग के कागच पर लाल रंग की स्याही के पैन से एक स्क्वेर निकाला है और उसमें छोटे नव स्क्वेर है और उस स्क्वेर में मैंने नव अंक जिस तरह से लिखा है आपको उसी तरह से यहाँ नव अंक लिखना है उपर मैंने भाग्य चमकाने का अंक अपलिक ताबिज ऐसे लिखा है आपको वैसे नहीं लिखना है अगर आपको हमारा चैनल पसंद आ गया हो तो कुरुपया सब्सक्राइब करना मत भुलिए प्रभू सबका कल्यान करेंगे